Hello everyone, this is Shikha Srivastava from Mathematics Farm. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग class six chapter four that is basic geometrical ideas में एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे। क्या है question number three? Draw rough diagram of two angles such that they have one common point, two common points, two points in common, three points in common, four point in common and one ray in common. ठीक है, आपको दो एंगल दो एंगल का रफ डायग्राम बनाना है कि उसमें एक पॉइंट कॉमन हो। तो चलिए बनाते हैं, दो एंगल का बनाना है। देखिए यहाँ पे ये मैंने पॉइंट ओ नाम दे दिया, ठीक है, इसको पॉइंट ए, यहाँ पे पॉइंट बी, यहाँ पे पॉइंट सी और यहाँ पे पॉइंट डी। अगर मैं इस वाले एंगल की बात करूं, एंगल ए ओ बी है ना, और एंगल सी ओ डी, इन दोनों एंगल्स की बात कर रही हूं मैं। इन दोनों में बताइए कितने पॉइंट्स कॉमन है, तो सिर्फ एक ही पॉइंट कॉमन है ना, वो है पॉइंट ओ। तो ये आपका इसका एक रफ डायग्राम बन गया, ठीक है। अब यहाँ बी में है टू पॉइंट्स इन कॉमन। अब आपको ऐसा दो एंगल का डायग्राम बनाना है कि जिसमें दो पॉइंट कॉमन हो। तो चलिए बनाते हैं। ये देखिए, इसको पॉइंट ओ नाम दे दीजिए एंड इसको point A, point B, point C. इसमें देखिए कितने पॉइंट कॉमन है। अगर मैं इस वाले एंगल की बात करूं, एंगल ए ओ बी और एंगल बी ओ सी, दो एंगल का मैंने बनाया डायग्राम है ना। इन दोनों एंगल में कितने पॉइंट्स कॉमन है, तो दो पॉइंट्स, कौन कौन से, एक एक पॉइंट ओ और एक पॉइंट बी है ना। तो इसके लिए ये वाला डायग्राम बन गया। And then C part, three points in common, ठीक है। आपको दो एंगल का डायग्राम बनाना है कि जिसमें थ्री पॉइंट कॉमन हो। कैसे बनाएंगे, देखिए यहाँ पे इसको मैं ओ नाम दे देती हूं, यहां पे मैं दे रही हूं पी क्यू आर और यहीं पे मैंने एक और पॉइंट दे दिया एस। अब बताइए ये जो मैंने डायग्राम बनाया इसमें कितने पॉइंट कॉमन है, इस वाले एंगल और इस वाले एंगल में। दो एंगल बनाया है ना, एक एंगल पी ओ क्यू और एंगल क्यू ओ आर है ना। इन दोनों एंगल में कितने पॉइंट कॉमन है, तो देखिए यहाँ पे थ्री पॉइंट कॉमन है। कौन कौन से, ओ पॉइंट, एस पॉइंट और क्यू पॉइंट। तो इसके लिए ये वाला डायग्राम सुटेबल है। And then D part, four points in common, ठीक है। अब चलिए फोर पॉइंट कॉमन का बना लेते हैं, इसका इधर कहीं बनाते हैं।
ठीक है, इसको मैं पॉइंट ओ नाम दे दे रही हूं, यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे कोई दो पॉइंट और दे दीजिए, है ना। इसको मान लीजिए P है, इसको मान लीजिए Q है। अब इन दोनों एंगल में एंगल ए ओ बी और एंगल सी ओ बी में कितने पॉइंट्स कॉमन है, तो यहाँ देखिए चार पॉइंट्स कॉमन है। ये O point, Q point, P point and B point, ये कॉमन है ना, तो बस हो गए चार पॉइंट कॉमन। अब E part one ray in common, आपको दो एंगल का डायग्राम बनाना है कि इसमें एक रे कॉमन हो, ठीक है। चलिए बना देते हैं। ये देखिए, अगर मैं इसको O नाम दे दूं, यहाँ पे मैं कुछ P दे दूं नाम, Q नाम दे दूं, R नाम दे दूं, ठीक है। तो ये देखिए इन दोनों एंगल की बात कर रही हूं, एंगल P O Q और एंगल R O Q की। इन दोनों एंगल में एक रे कॉमन बनानी है, तो मैंने बना दी। ये देखिए, ये ये जो रे है ये दोनों एंगल के लिए कॉमन है कि नहीं है? ये जो रे O Q है ये दोनों एंगल के लिए कॉमन है ना? हाँ, तो बस यही इसका डायग्राम है। आपको रफ डायग्राम बनाना था, रफ डायग्राम हमने बना दिया। तो ये ए पार्ट के लिए है, ये बी पार्ट के लिए है, एंड then ये सी पार्ट के लिए, ये डी पार्ट के लिए एंड ये ई पार्ट के लिए है। ओके, होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. And students please मेरी वीडियोस को बल्क में शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। ओके।